फर्स्ट ईयर ऑनर्स के बच्चों, आज फिर हम यहाँ चर्चा करने के लिए उपस्थित हैं मानव भूगोल के आधारभूत सिद्धांतों पर। मानव भूगोल के आधारभूत सिद्धांतों में पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था क्रियाशीलता का सिद्धांत, और आज हम चर्चा करेंगे सार्वभौमिक एकता के सिद्धांत पर। इस सिद्धांत का जो तात्पर्य है, आशय है, वो ये है कि विश्व के सभी भौगोलिक तथ्य, चाहे वो जड़ हो या चेतन यानी या जिनमें जीवन है या जो जड़ता से खड़े हैं, वो सब एक दूसरे से संबंधित हैं, यानी एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं। और इन तथ्यों में से कोई भी कोई भी स्वतंत्र इकाई नहीं है, इसलिए किसी भी एक इकाई का अध्ययन करते समय हम दूसरी चीज़ को अलग नहीं हटा सकते, पृथक अध्ययन नहीं कर सकते उसका। उन दोनों को हमको एक दूसरे से रिलेटेड करते हुए ही उसका अध्ययन करना होता है। अब इसमें जो रेटजेल महोदय थे, उनके अनुसार मानव का संपूर्ण जीवन, उसकी जितनी भी क्रियाएं हैं, बहुमुखी क्रियाएं, मानव समुदाय एवं मानव समाज सभी का अध्ययन विवेकपूर्ण एवं व्यवस्थित ढंग से किया जाता है। और इस अध्ययन में पृथ्वी के विभिन्न तथ्यों या अवयवों के पारस्परिक संबंधों पर जोर दिया जाता है, जिसमें भौगोलिक एकता के दर्शन होते हैं। अब देखिए बच्चों, ये रेटजेल महोदय ने अपने विचार प्रस्तुत किए थे और इनका जो सर्वप्रथम ये सिद्धांत जो है वो रेटजेल महोदय ने ही प्रस्तुत किया था। तो इन्होंने देखा कि मानव का विभाजन प्राकृतिक शक्तियों के द्वारा नियंत्रित है। अब आप कैसे देखेंगे कि इसका एग्जाम्पल लेते हैं हम जनसंख्या से, कि आप देखेंगे कि जहाँ जहाँ जनसंख्या ज़्यादा है वहाँ वहाँ प्रकृति के अनुकूल दशाएं उपलब्ध हैं। जैसे उष्ण, अति उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, वहाँ पर जनसंख्या कम मिलेगी। फिर उष्ण कटिबंधीय और उष्ण आर्द्र कटिबंधीय, ये दोनों ऐसे होंगे जहाँ गर्मी भी है, सर्दी भी है, बारिश भी है, तो ऐसे क्षेत्रों में मानव की जनसंख्या ज़्यादा मिलेगी। फिर शीत प्रदेश, तो शीत प्रदेशों में भी जनसंख्या जो है कम मिलेगी। अब इसको आप विश्व में ज़ीरो डिग्री से बांट लें, तो अब जब ज़ीरो डिग्री अक्षांश से आप जाएँगे, उत्तरी गोलार्ध में चूँकि इंसान हमारी जनसंख्या ज़्यादा रहती है, थल स्थलखंड ज़्यादा है तो वहाँ पर हम ज़ीरो डिग्री से जैसे जैसे ऊँचे अक्षांशों की तरफ़ बढ़ते हैं तो साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा पर आप देखेंगे कि उसके आसपास जनसंख्या का घनत्व ज़्यादा मिलेगा। जैसे आपके एशियाई जनसमूह जो है, वो विश्व में टू थर्ड स्थान पर आपको कुल मिला के अगर हम देखें कि एशिया और यूरोप की जनसंख्या को मिला दिया जाए तो लगभग विश्व का एक तिहाई एक चौथाई से ज़्यादा हिस्सा, एक तिहाई से सॉरी, दो तिहाई से ज़्यादा हिस्सा आपके इसी क्षेत्र में रहता है। क्यों? क्योंकि यहाँ शीतकालीन भी एक ऋतु है, यहाँ ग्रीष्मकालीन भी एक ऋतु है, यहाँ पर संसाधनों की उपलब्धता है, यहाँ पर एक निश्चित समय में पतझड़ आता है वर्षा होती है। तो मनुष्य को अपने विकास के लिए ये जो जलवायु परिवर्तन है, ये उसके लिए बहुत अच्छा है और उसका सर्वांगीण विकास इन अलग अलग ऋतुओं में अलग अलग तरीके से होता है। अब जहाँ केवल उष्णता है, यानी मरुस्थलीय क्षेत्र है, वहाँ भी जनसंख्या कम है, क्योंकि वहाँ मनुष्य को अपनी जीवन के लिए जो आवश्यक वस्तुएँ चाहिए वो ही नहीं मिलती हैं। दूसरा, जहाँ अति शीत है, जहाँ शीत ठंडा है, हमेशा बर्फ़ जमी रहती है, उन क्षेत्रों में भी जनसंख्या कम मिलेगी, क्योंकि वहाँ भी यही स्थिति है कि मनुष्य को अपने जीवन यापन के लिए पर्याप्त साधन उपलब्ध नहीं होते हैं। तो आप ये देखिए कि जनसंख्या का जमाव किसके अकॉर्डिंग हो गया? प्रकृति के अकॉर्डिंग। और प्रकृति में भी क्या? जलवायु और स्थलखंड। जहाँ समतल मैदानी भाग होंगे, जनसंख्या वहाँ ज़्यादा होगी। जहाँ आपके मरुस्थलीय और पहाड़ी भाग होंगे, वहाँ जनसंख्या कम होगी। तो जहाँ जहाँ जनसंख्या ज़्यादा दिखाई दे, इसका तात्पर्य ये है कि वहाँ पर मनुष्य के जीवन जीने के संसाधन जो हैं वो ज़्यादा उपलब्ध हैं। अब इसके आ, कुमारी सैम्पुल जो आ, मनुष्य को प्रकृति के ऊपर निर्भर बताती हैं, वो भी ये कहती हैं कि पृथ्वी की एकता उसके अवयवों का पारस्परिक संबंधों का सिद्धांत सिद्धांत है और रेटजेल के द्वारा उस दृष्टिकोण का फल है जो पर्वत पर खड़े होकर देखने वाले को प्राप्त होता है। यानी पृथ्वी की एकता और उसके जितने भी वस्तुएँ, उन दोनों का पारस्परिक संबंध रेटजल महोदय ने इस सिद्धांत के द्वारा हमें दिया, जैसे कि हम किसी पर्वत पर खड़े होकर किसी स्थान को देखते हैं उसी तरीके से। तो सैम्पुल ने लिखा कि पर्वत शिखर पर खड़े मानव के दृष्टिकोण से वस्तुओं को देखा और अपनी दृष्टि को दूर क्षितिज पे लगाए रखा। इसी विहंगम दृष्टि के कारण उन्होंने अपनी दृष्टि को पृथ्वी के किसी एक अवयव पर सीमित नहीं रखा, वरन विभिन्न अवयवों की सम्मिलित क्रिया अपनी दृष्टि रखी और इसी के फलस्वरूप प्रकृति के भीतर प्रवाहित एकता के दर्शन किए। यानी उन्होंने दूर से देखा और उन्हें क्षितिज पे खड़े होकर क्या महसूस हुआ कि हम पृथ्वी और मानव, पृथ्वी और कोई भी पृथ्वी पर उपलब्ध कोई भी वस्तु किसी भी अन्य वस्तु से अलग नहीं है। अब आप इसको एक और एग्जांपल मैं आपको देती हूँ इसमें कि जैसे समस्त भौगोलिक विकास जो होते हैं उनकी जो भावना होती है वो क्या होती है? पार्थिव एकता की भावना होती है। ये प्रोफेसर ब्लाश ने कहा था। और इसमें आप देखेंगे कि यदि भूमि नहीं है तो क्या हम कृषि कर सकते हैं? और कृषि कार्यों के द्वारा यदि हम भूमि को लगातार बंजर बना देंगे तब क्या हम उस पर उत्पादन ले सकते हैं? तो यानी हमें प्रकृति का ध्यान रखते हुए अपने कार्य करने होते हैं। तो मनुष्य और पृथ्वी दोनों एक दूसरे से बहुत अधिक संबंधित हैं और इनमें आ, कभी भी कभी भी मनुष्य को पृथ्वी से अलग हटाकर या पृथ्वी को मनुष्य से अलग हटाकर हम अध्ययन कर करना चाहें तो नहीं कर सकते, क्योंकि पृथ्वी पर जितने परिवर्तन हैं ज़्यादातर जो दिखाई दे रहे हैं वो सारे मनुष्य के द्वारा किए गए हैं। मनुष्य के जीवन में जो परिवर्तन दिखाई देते हैं उन सब पर मन प्रकृति का प्रभाव होता है। अब आप एक एग्जाम्पल और यहाँ मैं देती हूँ कि इस समय शीतकाल चल रहा है और अब आप अपने घर में पंखे नहीं चलाते हैं, आप अपने घर में गर्म कपड़े पहनते हैं, अपने घर को गर्म रखने के लिए चारों तरफ से ढक कर रखते हैं, आप अपने भोजन में वो वस्तुएँ ज़्यादा खाते हैं जो आपके शरीर को एनर्जी ज़्यादा दे। यानी ग्रीष्म काल में आपको रस रस वाले वस्तुओं की आवश्यकता ज़्यादा होती है, लिक्विड भोजन आप ज़्यादा करते हैं और ग्रीष्म शीतकाल में आपको गरिष्ठ और हैवी भोजन जिसमें पर्याप्त मात्रा में चिकनाई प्रोटीन्स हों, उसको आप लेना पसंद करते हैं क्योंकि शीतकाल में आपका शरीर की एनर्जी कम हो जाती है। सूर्य ताप कम हो जाता है, इसलिए आपके शरीर में भी उस सूर्य ताप की कमी आपको प्रभावित करती है। जबकि ग्रीष्म काल में आपको उसी सौर्य शक्ति के कारण इतना पसीना आता है कि आपको अपने शरीर को लिक्विड देकर उस पानी की कमी को पूरा करना होता है। तो मनुष्य का जीवन प्रकृति के हर परिवर्तन से जुड़ा हुआ है। किसी भी परिवर्तन से मनुष्य अलग होकर नहीं जी सकता। गर्मियों में स्वेटर पहन के निकलेगा, नहीं चला जाएगा, और सर्दियों में एक सिंगल टी शर्ट में निकलेगा तो भी नहीं चलेगा। तो प्रकृति ही निर्धारित करती है कि आप समय पर क्या पहनेंगे, कैसे पहनेंगे, क्या खाएँगे, किस तरह के आपका रहन सहन, आपका घर की जो व्यवस्थाएँ हैं वो कैसी रहेंगी। तो ये एक दूसरे से हो गए संबंधित। और प्रकृति में भी जितने परिवर्तन मनुष्य ने किए हैं, यानी वृक्षों को काट कर वहाँ पर कृषि करना, खनिज निकाल कर उद्योग धंधों की स्थापना करना, मिट्टी की उर्वरता देखकर कृषि कार्य करना, तो ये सारे परिवर्तन प्रकृति में जो दिखाई देते हैं वो सब कारण है मनुष्य के कारण। तो ये सार्वभौमिक एकता ये कहती है कि प्रकृति और मनुष्य एक दूसरे से अलग नहीं है और पार्थिव एकता का सिद्धांत ब्रुंश महोदय के अनुसार विभिन्न शक्तियाँ एक दूसरे को निश्चित दिशाओं में ही प्रभावित नहीं करती हैं और वे ही कुछ विशेष दशाओं में एक दूसरे के प्रति प्राकृतिक रूप से क्रिया प्रतिक्रिया होती है। वास्तव में प्रत्येक शक्ति अन्य शक्तियों से उनके द्वारा उत्पन्न दशाओं की अगणित अंतरक्रियाओं के कारण घनिष्ठ रूप से बंधी हुई है। यानी जितनी भी शक्तियाँ हैं वो एक निश्चित दिशा में काम नहीं करती हैं, वो कहीं भी किसी भी तरह से काम कर सकती हैं और विशेष दशाओं में प्राकृतिक रूप से जो क्रिया प्रतिक्रिया होती है वह और मनुष्य की क्रिया अंतर क्रियाओं का आपस में बहुत अधिक घनिष्ठ संबंध होता है। तो जितने भी विद्वान हैं, उन्होंने पृथ्वी को मानव से जोड़कर देखा है और मानव को पृथ्वी से जोड़ते और ये आप देख ही रहे हैं, आप खुद महसूस कर सकते हैं कि हमारा जीवन प्रकृति के दिए हुए नियमों के अनुसार चलता है। और जब प्रकृति के नियम हमारे लिए कष्टकारी हो जाते हैं तो हम अपनी सुविधा उसमें आ, निकाल लेते हैं तकनीकी विकास के द्वारा उद्योग धंधों के द्वारा कि जैसे इसमें ये कह सकते हैं कि शीतकाल आई तो हमने हीटर बना लिए ग्रीष्मकाल आई तो हमने एसी बना लिए क्योंकि जब प्रकृति आप पर कोई आ, इस तरह का कठिनता देती है तो मनुष्य का दिमाग चूँकि वो बहुत बुद्धि मान होता है तो वो अपने आप को, अपने जीवन को सुविधाजनक बना लेता है प्रकृति के साथ सामंजस्य करते हुए या प्रकृति में परिवर्तन करते हुए। तो प्रकृति और मनुष्य एक दूसरे के साथ हैं। इसमें कुछ तथ्य हंटिंगटन महोदय ने भी दिए हैं कि भौतिक वातावरण एक दूसरे से प्रभावित होते हैं। इसको व्यक्तिगत रूप से नहीं, अन्य सारे तथ्यों के साथ भी समझा जाता है। तो ऐसे कह सकते हैं कि अध्ययन का संतुलन बिगड़ जाएगा यदि हम दोनों चीज़ों को अलग अलग करके पढ़ेंगे। दूसरा इन्होंने कहा कि भौतिक वातावरण सीधे रूप से मानव की क्रियाओं को प्रभावित करता है, ये मैंने अभी आपको बता ही दिया। तीसरा इन्होंने कहा कि मानव निष्क्रिय नहीं है, वो एक सक्रिय क्रियाशील प्राणी है तो वो लगातार अपने वातावरण में, अपने आसपास और अपने जीवन के लिए जो भी बेस्ट है, उसमें, उसके लिए परिवर्तन करता रहता है। तो मानव क्रियाशील है, मानव लगातार भौतिक वातावरण, पशु और वनस्पति पर विजय प्राप्त करने की कोशिश करता रहता है। और चौथा इस, इन्होंने है कि प्रकृति और मानव एक दूसरे से गतिज संतुलन में बंधे हैं, अर्थात व्यक्ति, प्रकृति और मानव एक निश्चित आधार पर एक दूसरे के साथ सामंजस्य करते हैं, समायोजन करते हैं और परिवर्तन करते हैं। तो इन दोनों ही बातों को हम अलग-अलग नहीं पढ़ सकते, बल्कि यह कह सकते हैं कि वनस्पति और भौतिक वातावरण में एक गहरा संबंध है। वातावरण के अनुसार ही विभिन्न जातियों के पशु और वनस्पति मिलती है, क्योंकि इनका भी अब मैंने आपको कल भी एक एग्जाम्पल दिया था इसके बारे में कि आ, जिस प्रकार की जलवायु होगी, वृक्षों के पत्ते और वृक्षों के वृद्धि की प्रकृति भी उस जलवायु के अनुसार ही होगी। तो जलवायु, वनस्पति, पृथ्वी, कृषि, मानव, सांस्कृतिक वातावरण सब एक दूसरे से संबंधित हैं तो इसको कहते हैं पार्थिव एकता का सिद्धांत। और भूगोल का जो सबसे बड़ा उद्देश्य है वो है प्रकृति का पूर्ण रूप से अध्ययन करना। तो समस्त भौगोलिक उन्नति में पार्थिव एकता एक विचार है जो ये बताता है कि मनुष्य और प्रकृति कभी भी एक दूसरे से अलग होकर नहीं पढ़े जा सकते। तो ये आपका पार्थिव एकता का सिद्धांत था। आशा करती हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब इसमें आपका नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वो है वातावरण समायोजन का सिद्धांत। और वातावरण समायोजन के सिद्धांत में हम बात करेंगे मनुष्य के द्वारा वातावरण के साथ किस तरह से समायोजन किया गया। धन्यवाद।